आज हमारे डैरी फार्म में एक बच्चा दी है काफी बड़ा बच्चा है एक बच्चा है बच्चडा है यह गाय भी काफी अच्छी है 20 किलों के करीब दूद करती है इस से आगे व्यांत में 20 किलों की थी इस व्यांत में 22 से 24 किलों दूद करने की उमीद है अब यह गाय पांस से छे घंटे में अपने जार को छोड़ेगी बच्चा बहुत अच्छा है बच्चा काफी तगड़ा दी है बहुत तगड़ा बच्चा है गाय पे बच्चा को बहुत अच्छा से पेट पे पा लिए गाय काड़र का क्वालिटी देखिए गाय काड़र भी बहुत अच्छा है ऐसे ऐसे सारे गाय हमारे डेरी फारा में इसी क्वालिटी के है अब यह गाय है यह गाय चब्विश से अठाइस लेटर दूद करती है इसको बच्चा दिये एक वन मन्त हो चुका है अच्चा बच्चा ले इसको बच्चा दिये एक बच्चा इसको ने है कर दो कर दो है अब पांस से साथ मिट को रहा है गाय को बच्चा दिये और यह बच्चा कम से कम 20-25 मिट में खड़ा होना इस्टार्ट हो जाएगा इसका और काफी बड़ा बच्चा है कर दुआ जागा को बच्चा में खड़िए में खुआ लागा है कर दो क्रदाएग हो जाएगा है कर दो झाल, चल्वेष बंख़ा है कर दो कतो को पांस है कि अजएड़ा है देखे गाये के सेवा में ये हमारे मुन्ना बाबा है डेरी फारम के आधा मालिक ये ही है मुन्ना बाबा अपने हिसाब से बहुत ज्यादा केर करते हैं गाये बच्छों का देखे मुन्ना बाबा प्लीज इसका हेल्प कीजिए आप इसको खड़ा कर दीजिए काफी बड़ा बच्छा है इस वज़े से थोड़ा सा इसे खड़ा होने में तकलीफ हो रही है देखे मुन्ना बाबा बहुत जब जस्यादा करते हैं गाये बच्छों का मुन्ना बाबा का एक साधी हो चुका है अभी दूसरा साधी के त्यारी में भी लगे हुए है बहुत अच्छा से सेवा करते हैं जानवरों का ये अब देखे पूरा गाये के नीचे प्राली को बिच्छा चुके हैं कि गाये को कोई तकलीफ ना हो बैठने उठने में बच्छडा अच्छा से उठें ड्राई रहें सबसे में बात बच्छो को गाये के बच्छो को ड्राई रखना चाहिए ड्राई रखने से काफी अच्छा रहते हैं